हेलो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक RC car की। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, इसी कार की आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों ये 1/18 scale की 4WD car है। तो दोस्तों मैंने ये अमेज़ोन से 1299 रुपये में ख़रीदी है। दोस्तों आपको ये अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट दोनों पे मिल जाएगी, दोनों पे इसका प्राइस सेम सा ही है। तो आप अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट किसी से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि हमें डब्बे के अंदर क्या क्या मिलता है, और उसके बाद हम इसे टेस्ट करेंगे कि इसकी स्पीड कितनी है। दोस्तों जैसा कि डब्बे पे लिखा है कि इसकी स्पीड 20 किलोमीटर पर आवर है, तो वो हम टेस्ट करेंगे। तो अभी चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सब्सक्राइब कर दें YT techno tech Guruji को और साथ ही प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे पाएंगे आप हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
तो चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं कि हमें डब्बे के अंदर क्या क्या मिलता है। तो जैसा कि देख सकते हैं हमें यहाँ पर एक वाइट बॉक्स मिला है। चलिए इस बॉक्स के अंदर देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक बैटरी और एक चार्जर मिला है। तो ये जो बैटरी है ये 6 वोल्ट 700 mAh की बैटरी है, और ये है हमारा चार्जर। इसी चार्जर से हम कुछ इस तरह से इस बैटरी को चार्ज करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से, और इसे आप अपने चार्जर में लगा देंगे जिससे कि ये 1 से 1.5 घंटे में चार्ज हो जाएगी। चलिए डब्बे से बाहर कार और रिमोट दोनों को निकाल लेते हैं। दोस्तों एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद आपको ये कार प्लेइंग टाइम कम से कम 20 मिनट तक दे देती है, यानी आप 20 मिनट तक इसे लगातार चला पाते हैं और ये 1.5 घंटे में चार्ज होती है। दोस्तों ये है हमारा 2.4 GHz का रिमोट। तो आप इसे देख सकते हैं, यहाँ नीचे इसमें सेल डलती हैं जो कि चार्जेबल नहीं होती हैं, और यहाँ है हमारा ऑन ऑफ का बटन। तो इसी से हम अपने रिमोट को ऑन और ऑफ करते हैं। और यहाँ देख सकते हैं एक जॉयस्टिक है जो कि बैकवर्ड और फॉरवर्ड के लिए है, और ये है व्हील जो कि लेफ्ट और राइट के लिए है, और ये है एक इंडिकेटर लाइट। और दोस्तों आपको इस रिमोट की रेंज तकरीबन 40 से 50 मीटर मिल जाती है, तो आप काफ़ी बड़े एरिए में इसे चला सकते हैं।
तो जैसे कि देख सकते हैं हमारी जो गाड़ी है वो डब्बे के बाहर आ गई है। और दोस्तों आपको इसकी क्वालिटी की बात करें तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो लुकिंग आप देख ही सकते हैं। तो देख सकते हैं मैं इसका एक व्हील घुमा रहा हूं और इसके चारों व्हील वर्क कर रहे हैं, यानी ये 4WD car है, इसके चारों पहिए वर्क करते हैं। और ये देख सकते हैं ये है इसका व्हील अलाइनमेंट, इसी से हम अपने व्हील को लेफ्ट एंड राइट में सेट करते हैं। और यहाँ हमारी बैटरी डलती है और ये है ऑन ऑफ का बटन। तो बाकी आप देख सकते हैं इसमें सस्पेंशन नहीं है और इसके रबड़ के टायर आप देख सकते हैं। तो चलिए अपने रिमोट और कार में बैटरी को डाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम कार में बैटरी को डाल लेते हैं। देखिए आपको इसमें कुछ इस तरह से इसे कनेक्ट कर देना है और यहीं पर बैटरी को रख के इसे बंद कर देना है। तो चलिए रिमोट में भी बैटरी को डाल लेते हैं। दोस्तों जो रिमोट में सेल डलती हैं वो चार्जेबल नहीं होती हैं। तो यहाँ पर हमारी दो सेल डली हैं। चलिए इसे बंद कर देते हैं। तो चलिए इसे ऑन करके देखते हैं। देखिए इसमें एक इंडिकेटर लाइट जल रही है। तो चलिए सबसे पहले कार को ऑन कर लेते हैं। तो देखिए हमारा जो रिमोट है वो कार से कनेक्ट हो गया है।
तो ये WD car है, देख सकते हैं।
तो देख सकते हैं इसकी स्पीड काफ़ी ज़बरदस्त है। तो ये है लेफ़्ट राइट, इससे हम अपने जो कार है उसे लेफ़्ट राइट कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैदान में चला करके देखते हैं।